अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back, welcome to our channel the base academy. आज हम डिस्कस करेंगे chemistry class 10th chapter number 1 dynamic equilibrium, static equilibrium, equilibrium की definition and law of mass action. आज के लेक्चर में ये तीन चार चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। प्रीवियस लेक्चर जो है वो हमारा reversible reaction, irreversible reaction, forward reaction and reverse reaction के रिलेटेड था। आई होप कि आपको उसकी समझ आ गई होगी। आज की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला है हमारे पास chemical equilibrium. तो chemical equilibrium, किसी भी reaction में chemical equilibrium कब अटेन करता है कोई भी reaction? Chemical equilibrium, equilibrium का वर्ड हमारे जहन में आते ही हमें पता चलता है कि कहीं ना कहीं बैलेंसिंग है, कहीं ना कहीं पे मुतवाज़न कोई चीज़ हो रही है। तो chemical reaction में जब फॉरवर्ड reaction और रिवर्स reaction, अब फॉरवर्ड reaction और रिवर्स reaction क्या होते हैं ये प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो जब forward reaction and reverse reaction इन दोनों का रेट इक्वल हो जाता है तो इस सिचुएशन को बोलेंगे हम कि जो reaction है वो chemical equilibrium अटेन कर चुका है। Chemical equilibrium के आगे टू टाइप्स हैं, static equilibrium and dynamic equilibrium. Static equilibrium जब forward reaction and reverse reaction दोनों का रेट इक्वल हो जाता है और reaction स्टॉप कर जाता है, reaction आगे नहीं बढ़ता, ना ही फॉरवर्ड reaction आगे रिएक्ट होता है एंड ना ही रिवर्स reaction बैकवर्ड चलता है। इस सिचुएशन को बोलेंगे हम कि जब फॉरवर्ड एंड रिवर्स reaction दोनों इक्वल हो चुके हैं एंड reaction जो है वो स्टॉप कर चुका है, आगे reaction प्रोसीड नहीं हो रहा, इस सिचुएशन को हम बोलेंगे कि ये जो टाइप है वो स्टैटिक equilibrium है। नेक्स्ट है हमारे पास डायनामिक equilibrium. डायनामिक equilibrium नाम से ज़ाहिर है डायनामिक, यानी reaction जो है वो मूवमेंट में है। तो जब forward reaction and reverse reaction दोनों का रेट इक्वल हो चुका है और जो reaction है वो आगे प्रोसीड हो रहा है, reaction रुका नहीं है। स्टैटिक equilibrium में reaction स्टॉप कर जाता है, लेकिन डायनामिक equilibrium में जो reaction है वो स्टॉप नहीं करता, बल्कि फॉरवर्ड reaction टेक प्लेस होता रहता है एंड रिवर्स reaction भी टेक प्लेस होता रहता है। When the rate of forward reaction and rate of reverse reaction becomes equal but take place in opposite direction, this situation is known as dynamic equilibrium. Next हमारे पास आज है जी law of mass action and the most important topic of this chapter is law of mass action. सबसे पहले हम जानेंगे law of mass action के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के मुतालिक, इसके इंट्रोडक्शन के मुतालिक कि ये लॉ कब और किसने इंट्रोड्यूस करवाया, कब पेश किया गया। तो सबसे पहले हमें पता चलता है कि जो रिवर्सिबल reaction का आइडिया है वो हमें किसने दिया था, क्लाउड लुइस बतौलिट ने। ये इसने दिया था हमें रिवर्सिबल reaction का आइडिया। किसने? क्लाउड लुई बथौलिट ने। इस आइडिया की बेस के ऊपर दो scientist जिनके नेम थे Peter Waage and Cato Guldberg, Peter Waage and Cato Guldberg, इन दो scientist ने इस आइडिया की बेस के ऊपर एक लॉ पेश किया था आज से तकरीबन 150 इयर्स अगो।
ऑन 15 मार्च 1869, 15 मार्च 1869 इस डे को आज से ऑलमोस्ट 150 इयर्स अगो इन दो साइंटिस्ट ने एक पेपर पब्लिश किया था। इनकी जो पेपर पब्लिशिंग थी उसमें ये law of mass action जो है ये सारा डिस्कस किया गया था। उस पेपर पब्लिश को बाद में law of mass action का नाम दे दिया गया था। अब हम देखते हैं कि law of mass action जो है वो उसकी बेसिक स्टेटमेंट क्या है। According to this law the rate at which a substance react is directly proportional to its active masses. यानी जो भी सब्सटेंस जो रिएक्ट कर रही है उसके रिएक्ट करने का जो रेट है वो डायरेक्टली proportional होता है उसके मास के, and rate of reaction is directly proportional to the product of the active masses of the reacting substance. जो भी reacting सब्सटेंस है उसके जो एक्टिव मासेज है उस एक्टिव मासेज के हासिल ज़रब के भी डायरेक्टली proportional होता है reaction का रेट। ये थी हमारे पास बेसिक स्टेटमेंट इस लॉ की। उसके बाद हम देखते हैं कि वर्ड हमारे पास आया है एक्टिव मास। तो एक्टिव मास असल में होता क्या है? एक्टिव मास, एक्टिव मास का जो कॉन्सेप्ट है वो हमें 1879 में मिला कि active mass the amount of substance in the sphere of action, जहां पे reaction हो रहा है उस reaction स्फीयर में, एक्शन स्फीयर में जो भी चीज, जो भी सब्सटेंस पार्टिसिपेट कर चुकी है, उस चीज जो कि reaction में हिस्सा ले चुकी है उसके जो मास को हम एक्टिव मास बोलेंगे। For the solution active mass is concentration. Solution की सूरत में जो एक्टिव मास होता है वो कंसंट्रेशन होती है, and in the form of solids active mass is taken as constant. Solid में हम एक्टिव मास को बतौर कांस्टेंट ले लेते हैं। अब हम बढ़ते हैं बुक की डेफिनेशन की तरफ। बुक में बुक वाले ने जो एक्टिव मास की एक्चुअल डेफिनेशन हमें बताई है। Generally, an active mass is considered as the molar concentration having units of mole per decimeter cube and it is represented by square brackets. इसको स्क्वायर ब्रैकेट्स के जरिए रिप्रेजेंट किया जाता है। बढ़ते हैं जी, हम एक reaction लेके इसकी एक्सप्लेनेशन करते हैं। Explanation, consider a reversible reaction of type A plus B after reversible reaction C plus D. ये के एफ एंड ये के आर, ये दोनों क्या हैं नीचे हम डिस्कस करते हैं। Suppose A bracket, B bracket, C bracket and D bracket are the molar concentration of A, B, C and D respectively. According to law of mass action, इस लॉ के मुताबिक the, the rate of forward reaction directly proportional to A bracket and B bracket. अगर हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन खत्म करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास जो कांस्टेंट आएगा वो होगा K F. So is equal to K F and A bracket B bracket. Similarly the rate of reverse reaction directly proportional to C bracket D bracket. जहां पे भी हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन खत्म करेंगे और जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होगा वो हमारा होगा K R. So is equal to K R C bracket and D bracket, where K F and K R, ये के एफ और के आर असल में है क्या? K F is equal to specific rate constant of forward reaction and K R is specific rate constant of reverse reaction at equilibrium. अब equilibrium किसी भी reaction की जो equilibrium सिचुएशन है, equilibrium की हालत है, वहां पे क्या होता है कि rate of forward reaction and rate of reverse reaction दोनों इक्वल हो जाते हैं। So at equilibrium rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. So ये वाला फॉरवर्ड reaction का रेट एंड ये वाला रिवर्स reaction, ये दोनों क्या हो जाएंगे equal. K F into A bracket B bracket is equal to K R C bracket and D bracket. ये वाला ए ब्रैकेट बी ब्रैकेट इधर आके डिवाइड हो जाएगा एंड ये वाला के आर इधर आके डिवाइड हो जाएगा। K F over K R is equal to C bracket D bracket over A bracket and B bracket, where K F over K R को हम पुट कर लेंगे K C and K C is equal to C bracket D bracket over A bracket B bracket, where K C is equal to equilibrium constant, K C is equal to K F over K R and this is equilibrium constant. यहां तक था law of mass action. अब हम बढ़ते हैं law of mass action की इंपॉर्टेंस क्या है, अहमियत क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है। This law describes the relation between active masses of reactants, जो चीज़ें आपस में रिएक्ट कर रही हैं उनका active mass and the rate of the reaction, और जो reaction का रेट है इन दोनों के दरमियान, reaction का रेट और जो चीज़ें रिएक्ट कर रही हैं उनका जो एक्टिव मास है, इनके दरमियान जो रिलेशन है वो डिस्क्राइब करने के लिए हम law of mass action को यूज़ करते हैं। इसके अलावा फिजिक्स में भी law of mass action use होता है। ओके, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।